Dear student, welcome to Biome Tutor classes. In this video lecture, we are going to discuss small topic endemism. Endemism जो है, जब भी आ, कभी ये शब्द आपके सामने आए तो endemism का मतलब होता है कि कोई भी स्पीसीज, कोई भी जीनस या ग्रुप ऑफ प्लांट या एनिमल, वो कुछ भी हो सकता है। वो इंडिविजुअल कोई जीव हो सकता है, स्पीसीज हो सकती है। अगर वो किसी एक पर्टिकुलर एरिया में ही पाया जा रहा है, राइट, ये कोई एरिया है और यहाँ पे कोई एक्स स्पीसीज पाई जा रही है और ये पूरे बायोस्फीयर में, पूरे वर्ल्ड में इस एरिया के अलावा कहीं नहीं पाई जा रही, तो इस तरह की स्पीसीज को हम endemic species कहते हैं और इस कंसेप्ट को हम endemism कहते हैं। जैसे कंगारू, अब कंगारू का नाम सुनते ही आपके माइंड में ऑस्ट्रेलिया का सीन आ जाता है कि कंगारू को अगर देखना है तो आपको ऑस्ट्रेलिया जाना पड़ेगा। तो कंगारू का ऐसी स्पीसीज हो गई, endemic species हो गई, वो जो है पर्टिकुलर उसी कॉन्टिनेंट में कन्फाइंड है, उसी एरिया में। एक एग्जाम्पल के तौर पे हम ये देख रहे हैं। आगे हम इसको और डिटेल पढ़ेंगे। endemism जो कंसेप्ट था वो सबसे पहले एपीडी कैंडोली ने दिया था। जो endemism है, मैंने species is found only particular geographical region. अब देखिए, कोई भी स्पीसीज किसी पर्टिकुलर रीजन में कब हो सकती है? जब वो आइसोलेटेड हो। लेकिन आइसोलेशन के भी कुछ कारण होते हैं, वो आगे हम वन बाई वन देखेंगे। लेकिन उन कारणों में सबसे ज़्यादा क्लाइमेटिक कारण होते हैं, सॉइल एक कारण होता है, या वो एडॉप्ट नहीं कर पाती, तो इस कारण से वो स्पीसीज पर्टिकुलर एरिया में ही कन्फाइंड होकर रह जाती है और उसको हम endemic species कहते हैं। उसके कारणों की हम आगे वन बाई वन व्याख्या भी करेंगे, ठीक है। तो endemism क्या हुआ? endemism कहते हैं कि जब कोई स्पीसीज किसी पर्टिकुलर एरिया में ही पाई जाए, तो इस तरह की स्पीसीज को या ऐसे टैक्सॉन को या ऐसे ग्रुप ऑफ प्लांट को या ऐसे ग्रुप ऑफ एनिमल को हम endemic कहते हैं, राइट। अब endemic के साथ दो शब्द और आते हैं और अक्सर ये वर्ड जो है आपको कंफ्यूज करते हैं, राइट। अब ये वर्ड कौन है? तो endemic तो हम देख ही रहे हैं, एक है रेयर और एक है रेलिक्स, ठीक है। इनको अच्छे से समझिए। देखिए, endemic तो कहते हैं जब कोई स्पीसीज किसी पर्टिकुलर एरिया में ही पाई जाए। रेयर कहते हैं कि जब किसी स्पीसीज के बहुत कम सदस्य बचे हों या किसी टैक्सोन के बहुत ज़्यादा कम सदस्य बचे हों, वो रेयर कहते हैं। लेकिन जो कम सदस्य बचे हैं उनके लिए ये कंडीशन नहीं है कि वो एक ही जगह पे पाए जाएं। हो सकता है दो कहीं हैं, एक कहीं है, एक कहीं है, लेकिन कम है। तो रेयर में आप लोकेशन को फिक्स नहीं कर रहे हो, लेकिन उनकी संख्या को फिक्स कर रहे हो। क्योंकि endemic में हमने क्या किया था, हमने लोकेशन फिक्स की थी कि एक ही जगह पे कन्फाइंड होंगे, लेकिन हमने संख्या के बारे में कोई बात नहीं की। endemic में संख्या बहुत ज़्यादा भी हो सकती है, बहुत कम भी हो सकती है, राइट। तीसरी एक टर्म्स होती है रेलिक्स। रेलिक्स का मतलब होता है कि पहले कोई स्पीशीज बहुत ज़्यादा डोमिनेंट रूप में पाई जाती थी, लेकिन अब उसके कुछ ही मेंबर्स एक रिप्रेजेंटेटिव के रूप में बचे हुए हैं, राइट। तो उसको कहते हैं रेलिक्स। अब ये जो मेंबर बचे हुए हैं, यहाँ पे हम ना तो, अब कुछ तो कह रहे हैं कि कुछ ही मेंबर बचे हुए हैं, लेकिन वो कुछ मेंबर बहुत ज़्यादा कम नहीं हैं, थोड़े से रेयर से कंपेरेटिवली ज़्यादा हैं, और यहाँ लोकेशन की तो हमने कोई बात ही नहीं की है, राइट। तो ये थोड़ा सा एक कंसेप्चुअल डिफरेंस है endemic में, रेयर में और रेलिक्स में। कई बार हमें, अ, सी एस आई आर में, अ, इस तरीके से, अ, कुछ, अ, क्वेश्चंस आ जाते हैं, या कई बार हमें वाइवा में या कई बार क-, थ्योरी एग्जाम्स में भी इस तरीके से पूछ लिया जाता है कि क्या सारे endemic रेलिक्स हैं? नहीं, क्योंकि रेलिक्स में मैंने क्या बोला था कि पहले ये काफ़ी पुरानी स्पीसीज है रेलिक्स, और ये इनके कुछ ही मेंबर्स अभी रिप्रेजेंटेटिव के रूप में बचे हुए हैं। लेकिन आगे हम एंडेमिक्स में neo endemics भी पढ़ेंगे जो कि नए पैदा हुई स्पीसीज के, अ, कारण पैदा होते हैं। तो सारे एंडेमिक्स रेलिक्स नहीं होते, क्यों? क्यों? neo endemics के कारण। neo endemics क्या है ये आगे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगला है all endemics are not rare, क्योंकि रेयर स्पीसीज में हम संख्या को देख रहे हैं, जबकि एंडेमिक्स में हम संख्या को नहीं देख रहे हैं। वहाँ क्या देख रहे हैं? लोकेशन को देख रहे हैं, ठीक है। All rare plants are not endemics, ये भी बात बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि, अ, रेयर प्लांट जो है वहाँ पे हम संख्या को देख रहे हैं और ये संख्या कम ज़रूर है, बहुत ज़्यादा कम ज़रूर है, लेकिन हो सकता है ये बहुत कम सदस्य भी अलग-अलग जगह पे बिखरे हुए हों। लेकिन एंडेमिक्स में हमने किसकी बात की थी? सिर्फ हमने लोकेशन की बात की थी। तो कहने का मतलब है कि आपको इन तीनों में एक कंसेप्चुअल डिफरेंस जो है वो ध्यान रखना है कि endemic जो होते हैं उसमें लोकेशन फिक्स होती है, संख्या के बारे में हम कोई बात नहीं कर रहे। रेयर में संख्या बहुत कम है, लोकेशन के बारे में हम कोई बात नहीं कर रहे। रेलिक्स में बहुत कम सदस्य बचे हैं, पहले बहुत ज़्यादा वाइड स्प्रेड ये, अ, पर्टिकुलर टैक्सोन या प्लांट या एनिमल पाए जाते थे, लेकिन अब इनके कुछ रिप्रेजेंटेटिव ही बचे हुए हैं। तो यहाँ ना तो हम समय की बात, अ, संख्या की बात कर रहे हैं, ना हम लोकेशन की बात कर रहे हैं। यहाँ सिर्फ हम ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि भाई ये जो स्पीसीज है ये पहले बहुत ज़्यादा पाई जाती थी, अब उतना नहीं पाई जा रही है, राइट। तो ये कुछ कंसेप्चुअल डिफरेंस इनमें है।
अब जो endemic है, अगर इसमें हम एल्टीट्यूड और डिस्टेंस का डिफरेंस देखें तो देखिए एल्टीट्यूड बढ़ने पे endemism बढ़ता है। एल्टीट्यूड अगर आप बढ़ाओगे तो endemism बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि बहुत ज़्यादा एल्टीट्यूड कहते हैं ऊंचाई पे, क्योंकि ऊंचाई पे जैसे जैसे आप जाते हो तो ऊंचाई पे जो स्पीसीज या टैक्सोन पाए जा रहे हैं वो स्प्रेड बहुत ज़्यादा नहीं कर पाते, क्योंकि वहाँ पे जो कंडीशंस हैं वो बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं हैं, राइट। वैसे ही अगर मेन लैंड से, जैसे ज़मीन से आप मेन लैंड से अगर दूरी देखो, इसको मैं समझाऊंगा भी इस डायग्राम के माध्यम से, तो भी endemism बढ़ता है, डिस्टेंस बढ़ने पर भी endemism बढ़ता है। तो देखिए एल्टीट्यूड तो आपको समझ में आ गया हो कि भाई जैसे जैसे आप पहाड़ की ऊंचाई पर जाओगे स्पीसीज डाइवर्सिटी कम होती है, लेकिन जो भी स्पीसीज वहाँ पाई जाती हैं उनमें काफ़ी स्पीसीज endemic species होती हैं जो किसी दूसरे एरिया में आपको नहीं मिलेंगी। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि हाई एल्टीट्यूड पे जो क्लाइमेटिक कंडीशंस डेवलप होती हैं वो स्पेसिफिक हो जाती हैं। जैसे हिमालय की जो कंडीशंस हैं, हो सकता है उस तरह की सिचुएशंस पर्टिकुलर एल्टीट्यूड पे यहीं पाई जा रही हैं। दूसरा, एक तो ये कारण हो गया, दूसरा वो स्प्रेड भी बहुत कम कर पाती हैं। दूसरा डिस्टेंस, देखिए जैसे इंडिया का बॉम्बे कोस्ट है, जैसे ये साउथ इंडिया वाला हमारा रीजन है, यहाँ पे बॉम्बे है, राइट, मुंबई जिसको हम कहते हैं। बॉम्बे से दूर हंड्रेड किलोमीटर दूर एक आइलैंड है छोटा सा, वहीं मुंबई से ट्वेंटी किलोमीटर कोस्ट समुद्र में एक दूसरा आइलैंड है, राइट, जिसको मैंने सेकंड बोला है। तो आइलैंड जो वन है वो ज़्यादा दूरी पे है, तो यहाँ कोई अगर स्पीसीज एक्स डेवलप होती है इस आइलैंड पे, तो इस स्पीसीज के मुंबई कोस्ट तक पहुँचने की संभावना क्या होगी, कंपैरेटिवली वेरी लो, क्योंकि दूरी बहुत ज़्यादा है। जबकि इस सेकंड आइलैंड जो कि इसकी दूरी बॉम्बे से कम है, तो यहाँ अगर कोई स्पीसीज वाई डेवलप होती है तो यहाँ पे ये संभावना है कि ये स्पीसीज बहुत easily comparatively as compare to island one इस मेन लैंड पे पहुँच सकती है। तो कहने का मतलब है कि जैसे जैसे आप मेन लैंड से डिस्टेंस बढ़ाते हो किसी भी एरिया की, तो वहाँ पे आपकी endemic species पाए जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा पाई जाती है। इसीलिए कोई भी अगर ऐसा आइलैंड है जो मेन लैंड से दूर है वहाँ पे endemic species ज़्यादा पाई जाएंगे। और इसी चीज़ को हमने इस डायग्राम के माध्यम से समझाने की कोशिश की है कि देखिए ये एक ट्रायंगल जो है, ये कोई ऊंचा पहाड़ है, हाई रेट ऑफ endemism, मतलब जैसे आप एल्टीट्यूड पे जा रहे हो, एल्टीट्यूड बढ़ रहा है तो high rate of endemism, endemism बढ़ रहा है, राइट। और क्योंकि माउंटेन मेनलैंड पे है, ये माउंटेन कहाँ है, मेनलैंड पे है, तो यहाँ पे स्पीसीज डाइवर्सिटी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। लेकिन मान लो एक दूसरा इलाका है, ओशियनिक आइलैंड है, और ये मेनलैंड से दूर है, सेपरेट है, तो यहाँ पे endemism तो बहुत ज़्यादा मिलेगा क्योंकि डिस्टेंस जो है वो endemism को बढ़ा रहा है, लेकिन यहाँ स्पीसीज डाइवर्सिटी क्या होगी, कम होगी। आइलैंड पे जो है स्पीसीज डाइवर्सिटी क्या होगी, कंपैरेटिवली कम होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है माइग्रेशन जो है वो बहुत ज़्यादा ईजिली हो नहीं रहा है। तो कहने का मतलब है आपको ये दो कंसेप्ट ध्यान रखनी है कि एल्टीट्यूड बढ़ने पे endemism बढ़ता है और मेन लैंड से डिस्टेंस बढ़ने पे भी endemism बढ़ता है। उसको मैंने एग्जाम्पल के माध्यम से भी आपको समझाने की कोशिश की है। यहाँ पे कुछ endemism के टाइप्स हैं। अक्सर हम इन टाइप्स को लेके बड़े कंफ्यूज होते हैं। इसमें पहला टाइप है neo endemism. देखिए neo endemism का मतलब होता है नया, कि जो अभी अभी पैदा हुआ है। तो कभी-कभी क्या होता है कि कोई एरिया है, अब इस एरिया में कोई स्पीसीज एक्स पैदा हुई और ये बहुत टाइम नहीं हुआ है इसको इवॉल्व हुए, अभी कुछ रिसेंटली इवॉल्व हुई है, तो स्पीसीज को भी उतना टाइम ही नहीं मिला है कि वो दूसरे एरिया में स्प्रेड कर पाए। अब आप तो ये समझोगे कि ये endemic है, ये कहीं और पाया नहीं जा रहा है, लेकिन इसका endemic होने का कारण क्या है? कारण है कि ये अभी एवोल्यूशन में यंग है और बहुत ज़्यादा ये अभी स्प्रेड होने का इसको समय नहीं मिला है। तो इस तरीके का अगर endemism होता है तो उसको हम neo endemism कहते हैं। जैसे सेनेसिया कॉम्ब्रेंसिस एक फ्लावरिंग प्लांट है एस्ट्रेसी फैमिली का, ये नॉर्थ वेल्स ग्रेट ब्रिटेन में ये पड़ता है, वहाँ पे ये endemic है, ये वहाँ पे अभी डेवलप ही हुआ है रिसेंटली। अब रिसेंटली का मतलब ये नहीं होता कि कल ही डेवलप हुआ है, एवोल्यूशन में रिसेंट का मतलब कुछ काफ़ी टाइम होता है। उसके बाद neo endemism जो है, डार्विन की फिंच जो है, गैलापागोस आइलैंड पे आप बहुत ज़्यादा इनको आपने स्टडी किया है, तो डार्विन जो फिंच हैं ये भी neo endemism का एक टाइप है। तो हमने neo endemism में देखा कि अगर कोई टैक्सॉन न्यू है, एवोल्यूशन में यंग है अभी, और उसको बहुत ज़्यादा स्प्रेड करने का टाइम नहीं मिला है, तो इस तरीके के endemism को हम neo endemism कहते हैं। दूसरा है palaeo endemism.
ये टैक्सोन मान लो अभी एक पर्टिकुलर एरिया में ही पाया जा रहा है, कोई एरिया है और यहाँ पे ही ये टैक्सोन मान लो ये कोई वाई स्पीसीज है जो इस एरिया में ही पाई जा रही है, लेकिन प्रेजेंटली ये इस एरिया में पाई जा रही है। लेकिन अगर थोड़ा सा एवोल्यूशन में हम वापस जाएँ समय में तो हम देखेंगे कि पहले ये काफ़ी वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड थी, इसका मतलब ये एक्सटिंक्शन की तरफ जा रही है, राइट। अब ऐसा क्यों हो रहा है? हो सकता है वहाँ पे फिजिकल बैरियर हो, राइट, माउंटेन हो, डेजर्ट हो, समुद्र हो जिससे वो चेंज नहीं कर पा रहे हो, या सॉइल का परिवर्तन हुआ हो, या क्लाइमेट चेंज हुई हो जिससे वो स्पीसीज अदर एरिया में <coughs> सर्वाइव नहीं कर पा रही और वो इसी पर्टिकुलर एरिया में कन्फाइन हो गई है। जैसे <coughs> सॉरी थाइलेसिन, तस्मानियन टाइगर, ओमा एक बीटल की जीनस होता है, ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो अगर कोई टैक्सोन या प्लांट स्पीसीज या एनिमल स्पीसीज ऐसी है जो पहले बहुत ज़्यादा वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड थी लेकिन अब पर्टिकुलर किसी एक एरिया में ही कन्फाइंड है, वो किसी भी कारण से हो, उसको हम पेलियो endemism कहते हैं। अगला है एपीबायोटिक्स या रैलिक्स एंडेमिक्स। अगर कोई taxon, plant, animal fossil group से कनेक्ट है, फॉसिल ग्रुप कहते हैं कि जो एक्सटिंक्शन के बिल्कुल नज़दीक है, जिनके कुछ ही मेंबर्स बचे हुए हैं और जो सर्टेन एरिया में पाए जा रहे हैं, क्योंकि उसी सर्टेन एरिया की क्लाइमेट उनको फेवरेबल सूट कर रही है और वहाँ पर उनको कोई कंपटीशन नहीं है। तो इस तरीके का अगर कोई endemic कंडीशंस डेवलप हो रहा है तो उसको हम एपीबायोटिक्स या रैलिक कहते हैं। जैसे गिंगो बाइलोबा एक जिम्नोस्पर्म है जिसको हम लिविंग फॉसिल भी कहते हैं। तो जो गिंगो बाइलोबा है ये चाइना वैली में पाया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये शुरू से ही चाइना में था। ये पहले नॉर्थ टेम्परेट जोन, जिसमें कि नॉर्थ टेम्परेट जोन में Japan, North Korea, South Korea, ये जो रीजन्स हैं ये आ जाते हैं। तो यहाँ तक पहले वो फैला हुआ था, लेकिन सर प्रेजेंटली वो कहाँ पाया जा रहा है? सिर्फ चाइना में। और वो एक लिविंग फॉसिल है, मतलब वो एक्सटिंक्शन के कगार पे है। इकोडेंड्रॉन गिगेंटियम, ये भी कैलिफोर्निया में सियरा नवाडा एरिया में ही पाया जा रहा है, राइट, और ये भी लिविंग फॉसिल से बिलोंग करता है। तो इस तरीके का अगर कहीं endemism डेवलप हो रहा है तो उसको हम एपीबायोटिक या रैलिक एंडेमिक्स कहते हैं। अगला है होलो एंडेमिक्स। होलो से मतलब होता है कि थ्रू आउट वो एवोल्यूशन में endemic ही बन के रहा है। अगर कोई प्लांट स्पीसीज, एनिमल या ग्रुप, टैक्सॉन बहुत ज़्यादा ओल्ड है ओरिजिन में, मतलब वो आज पैदा नहीं हुआ है, बहुत उसका एवोल्यूशन काफ़ी पहले हो चुका था, लेकिन फिर भी उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो नैरो है, मतलब बहुत ज़्यादा एरिया में वो फैला नहीं है, मतलब थ्रू आउट उसकी एवोल्यूशन जर्नी में वो endemic ही बन के रहा है, एक एरिया में ही कन्फाइंड होके रहा है। तो इस तरीके के endemic को हम होलो endemic कहते हैं, राइट। स्यूडो endemic, अगर कोई endemic म्यूटेशन से डेवलप हुआ है तो उसको हम स्यूडो endemic कहेंगे। जैसे फ्रैंकलिनिया, राइट, एलाटामाहा, तो ये जो प्लांट है ये एला, एलोटामा एक रिवर है जॉर्जिया में, वहाँ पे ये म्यूटेशन से डेवलप हुआ था और एटीन सेंचुरी में इसका एक प्लांट वहाँ पे मौजूद था। उसके बाद ये एक्सटिंक्ट हो गया। उसके बाद पोलर बियर को भी हम स्यूडो endemic मानते हैं, क्योंकि पोलर बियर जो है वो सिर्फ जो हमारे आर्कटिक रीजन है वहाँ पे पाया जाता है और वो नॉर्मल जो बियर है, भालू है, उसके स्किन कलर में म्यूटेशन से डेवलप हुए हैं, बाकी सारी चीज़ें कॉमन हैं। तो पोलर बियर भी स्यूडो endemic में आते हैं। एन्यू endemics, अगर कोई स्पीसीज या टैक्सोन ऐसा डेवलप हो रहा है जिसमें क्रोमोसोम की संख्या ज़्यादा या कम है as compare to their relative, और किसके कारण है वो, एन्यूप्लॉइडी के कारण, तो इस तरीके के endemic को हम क्या कहेंगे, एन्यू endemics. एन्यू endemics बहुत ज़्यादा पूछा नहीं जाता। अ, 1961, अ, तक आते आते endemic पे दो वैज्ञानिक हुए हैं, राइट, neo endemics पे इन्होंने काफ़ी काम किया और साइटोलॉजिकल स्टडी की, फाइवेजर एंड कॉन्ट्रेंडियोपोलिस 1961 में इन्होंने कौन सी स्टडी की, साइटोलॉजिकल स्टडी की बहुत ज़्यादा, और किस पे, नियो endemic पे। अब ये नियो endemic क्या है मैं आपको डिस्कस कर चुका हूँ। और इन्होंने based on cytological study neo endemic को तीन हिस्सों में बांटा। एक है सीजो endemics, पेट्रो endemics और आगे नेक्स्ट उसमें देखेंगे एपो endemics. तो एक एक करके इनको देखते हैं क्या है ये, और कुछ नहीं है, आपको सिर्फ एक टर्म्स ध्यान रखनी है। जैसे कभी भी आपसे पूछे साइजो endemics क्या है, तो यहाँ पे दो कंडीशन है कि वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड कोई अगर टैक्सॉन या प्लांट स्पीसीज है, अगर उससे endemic बना है, ये है केस वन। इसमें साइजो endemics में दो केस होते हैं और दोनों केस में से कोई भी कंडीशन फुलफिल हो रही हो तो आप सीजो endemics केस में उसकी स्टडी करोगे। पहला केस ये कहता है कि वाइड डिस्ट्रीब्यूटेड अगर कोई टैक्सॉन था और उससे अगर endemic species बनी है, या केस टू endemic species से कोई ऐसी स्पीसीज डेवलप हुई है जो वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है, बहुत ज़्यादा फैल रही है, लेकिन उसमें कंडीशन क्या होनी चाहिए, क्रोमोसोम संख्या सेम होनी चाहिए। तो इस तरह की कंडीशन दोनों केसेज में से कहीं भी अगर कोई कंडीशन बनती है तो इस तरीके के endemic को हम क्या कहते हैं, साइजो endemics कहते हैं। दूसरा है पेट्रो endemics. पेट्रो endemics में जो endemic है वो डिप्लॉयड होना चाहिए, डिप्लॉयड endemic मतलब यहाँ पे कंडीशन फिक्स कर दिया है कि भाई जो endemic है वो डिप्लॉयड होना चाहिए, टू एन होना चाहिए। लेकिन जो स्पीसीज वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है, जो आगे बहुत ज़्यादा फैल रही है, वो पॉलीप्लॉइडी होनी चाहिए। वो मान लो फोर एन हो, सिक्स एन हो, एट एन हो, मतलब पॉलीप्लॉइडी होनी चाहिए, राइट। तो इस तरह की कंडीशंस अगर कहीं डेवलप होती है तो उसको कहते हैं हम पेट्रो endemics. एक तीसरा है एपो endemics, जैसे जो वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड अगर कोई डिप्लॉयड है, राइट, मतलब ये जो वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड पेरेंटल प्लांट है ये डिप्लॉयड होना चाहिए, और इससे अगर कोई ऐसा endemic डेवलप हो रहा है और वो अगर पॉलीप्लॉयड है, फोर एन है, सिक्स एन है, एट एन है, टेन एन है, राइट, तो इस तरह की कंडीशन अगर कहीं डेवलप हो रही है और वो endemic है तो इस तरीके के endemic को हम क्या कहेंगे, एपो endemics कहेंगे। तो कहने का मतलब है कि आपको ये टाइप ऑफ neo endemism में फेवेजर और कॉन्ट्रेंडियोपोलिस ने 1961 में जो साइटोलॉजिकल स्टडी के बेस पे तीन, अ, माइनर क्लासिफिकेशन neo endemism के किए हैं, उसमें आपको एक सर्टेन केस ध्यान रखना है और वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएगा, वो इन केस के बेस पे ही आपसे सर्टेन कुछ क्वेश्चंस वहाँ पे पुटअप कर सकता है। अब हमने endemism क्या है, endemism का टाइप्स कितने हैं ये तो पढ़ लिया, लेकिन endemism कॉज क्यों हुआ, तो इसके कुछ कारण हैं। देखिए, पुअर एडेप्टेबिलिटी पहला कारण। ऐसा हो सकता है कि कोई स्पीसीज माइग्रेट की, एक एरिया में डेवलप हुई, माइग्रेट की, और माइग्रेट के बाद जब वो नए एरिया में पहुंची तो वहाँ वो एडप्ट नहीं कर पाई, वहाँ के एनवायरनमेंट में सूट नहीं कर पाई और वो वहाँ से गायब हो गई और जहाँ पहले थी वहीं पे वो रही, तो वो endemic कहलाएगी क्योंकि वो माइग्रेट ही नहीं कर पा रही है। दूसरा हो सकता है चेंजिंग क्लाइमेटिक कंडीशन की, मतलब स्पीसीज माइग्रेट की, हर जगह पहले वो थी, लेकिन एक जगह को छोड़ के बाकी जगह की जो क्लाइमेट थी बहुत ज़्यादा चेंज हो गई और वो बदलती हुई क्लाइमेट कंडीशंस में सर्वाइव नहीं कर पाई, और एक ही जगह की क्लाइमेट में वो सर्वाइव कर पाई क्योंकि वहाँ की क्लाइमेट बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हुई थी। तो इस तरह की कंडीशंस के कारण भी endemic कंडीशंस पैदा होती हैं। ज्योग्राफिकल बैरियर, हो सकता है कोई स्पीसीज ऐसी जगह पर डेवलप हुई हो जो समुद्र से घिरी हुई है तो वो बहुत ज़्यादा माइग्रेट ही नहीं कर सकते, या फिर एक वैली में डेवलप हुई है, चारों तरफ पहाड़ों से घिरी हुई है, तो माइग्रेशन बहुत कम पॉसिबल होता है। तो इस तरह के बैरियर भी वहाँ पर endemism को कॉज करते हैं। या फिर कोई नियर बाई इलाके में, अ, डेजर्ट है तो डेजर्ट से आगे वो जा ही नहीं पा रही है, तो इस तरीके के कारण जोग्राफिकल्स होते हैं। फिर change in land use cover fragmentation, ये मतलब आपने जैसे एक बहुत बड़ा एरिया था, यहाँ पे कोई स्पीसीज पाई जा रही थी और आपने उस हैबिटेट को तोड़ दिया, आपने सबको ख़त्म कर दिया और पर्टिकुलर छोटे-छोटे हिस्सों में उस हैबिटेट को बांट दिया और एक ही हिस्से में अब वो सर्वाइव कर पाई, तो हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन के कारण भी endemism जो है डेवलप होता है। नैरो इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड, बहुत सारी स्पीसीज ऐसी होती हैं जो वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होती हैं, माइग्रेट भी करती हैं, अच्छा खासा माइग्रेशन शो करती हैं, लेकिन उनको इकोलॉजिकल जो कंडीशंस हैं वो बहुत ही स्पेसिफिक चाहिए, अगर उनको वो स्पेसिफिक कंडीशंस नहीं मिली तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक कंडीशंस की तरफ रहने वाली जो स्पीसीज हैं वो भी उनको नैरो इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड वाली कहते हैं। इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड कहते हैं कि आप कितना ज़्यादा इकोलॉजिकल वेरिएशंस में सर्वाइव कर सकते हो। जैसे मैं, अ, जीरो से लेके 45 के बीच में सर्वाइव कर सकता हूँ, तो मेरा इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड जो रेंज है वो zero to forty five degree centigrade की है। कोई स्पीसीज है जो सिर्फ 20 डिग्री पे ही सर्वाइव कर सकती है, उसको 20 के आसपास के टेम्परेचर चाहिए, तो उसका जो इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड है, उसकी जो रेंज है वो बहुत नैरो है, और उसको अगर वो टेम्परेचर नहीं मिला तो उसकी एक्सटिंक्शन की पॉसिबिलिटीज क्या हो जाती हैं, बढ़ जाती हैं। इसलिए कहा जाता है कि किसी भी स्पीसीज या टैक्सॉन का इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड जितना कम होगा उसके एक्सटिंक्शन की संभावना उतनी ही ज़्यादा हो जाती है। इसीलिए अक्सर गांव में बोला भी जाता है कि जो मिले खा लेना चाहिए, ताकि आपका इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड क्या है, ब्रॉड रहे, ठीक है, क्योंकि वो इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से एक बेटर पॉइंट है। अब बात आती है थ्योरी। थ्योरी ऑफ endemism को अगर हम पढ़ें तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट endemism का ये है जो बच्चे को कंफ्यूज करता है, उसको ये थ्योरी समझ में ही नहीं आती कि ये थ्योरी है क्या, कह क्या रही है। तो देखिए एक ज्योग्राफी में पेंजिया थ्योरी भी चलती है endemism को एक्सप्लेन करने के लिए, जो ये बोलती है कि पहले जो हमारी जो, जो ज़मीन थी, जो हमारे, अ, द्वीप थे, वो सब जुड़े हुए थे, जिसको पेंजिया कहते हैं, और वो अलग-अलग हो गए। अलग-अलग होने से हर, अ, आइलैंड का एक अलग क्लाइमेट डेवलप हुआ, तो वहाँ पे endemic species डेवलप हुई। इसके अलावा बायोलॉजी में दो थ्योरी और दी जाती हैं। अब देखिए ये तो थ्योरी क्या कहती है, इसमें जो पहली थ्योरी है ये बिलीव करती है कि जो last survivor of once flooring flourishing flora which is now declining are the relics और एपीबायोटिक्स। आप मैक्सिमम जगह पे जब भी इस थ्योरी को पढ़ोगे आपको ये लाइन मिल जाएगी, क्योंकि सब ने एक ही तरफ से वो लाइन उठा रखी है, राइट। लेकिन कभी भी कोई भी, अम, मैंने बहुत कम ये देखा है कि इस थ्योरी को बहुत कम एक्सप्लेन किया गया है, क्योंकि वो ये लाइन लिख देते हैं, अ, बुक्स में भी और उनको लगता है बच्चे को समझ में आ गया होगा। इसका मतलब ये है कि पहले आज की डेट में हम कोई स्पीसीज देख रहे हैं जो endemic है, वो पहले कभी कोई स्पीसीज बहुत ज़्यादा रही होगी, उसके लास्ट सर्वाइवर हैं जो कि आगे की तरफ डिक्लाइन कर रहे हैं, और अगर हमने इनको नहीं प्रोटेक्ट किया तो आने वाले समय में ये भी एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, ठीक है। इसका मतलब ये जो थ्योरी है ये endemic species को, endemic टैक्सॉन को बूढ़ा मानती है, लास्ट सर्वाइवर मानती है। ये मतलब ये कोई आज पैदा नहीं हुए हैं, ये काफ़ी टाइम से ये स्पीसीज रही हैं, लेकिन चूँकि ये डिक्लाइन कर रही हैं, हर एरिया से बाकी सारी जगह से ये डिक्लाइन कर चुकी हैं, एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, एक ही जगह पे पाई जा रही हैं और ये अब उस पर्टिकुलर टैक्सॉन के लास्ट सर्वाइवर हैं। इसका मतलब ये लास्ट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और हम इन्हीं को रेलिक्स या एपीबायोटिक्स एंडेमिक्स भी कहते हैं। तो मतलब जो हम एपीबायोटिज्म या रेलिक्स endemism पढ़ा था और पेलियो endemism पढ़ा था, उसको ये थ्योरी एक्सप्लेन करती है, राइट। इसके सपोर्टर्स भी हैं। मैक्सिमम जो ज्योग्राफर हैं, जो ज्योग्राफी सब्जेक्ट से आते हैं, वो इस थ्योरी को सपोर्ट करते हैं। इसमें एग्जाम्पल दिया जाता है, जैसे सिकोइया सेमी पेनिरेंस है, ये सेंट्रल वैली ऑफ कैलिफोर्निया और ओरेगन में पाया जा रहा है। फिर सिकोइया गिगेंटिया, ये सियरा नेवाडा में पाया जा रहा है। ये आज की डेट में endemic है पर्टिकुलर इन जगह पे, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये इतनी ही संख्या में पाए जा रहे थे। ये क्रिस्टेशियस और टर्सरी पीरियड में बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिवली डिस्ट्रीब्यूटेड थे और यही ये थ्योरी कहती है। ये थ्योरी ब्रीफली हिंदी में अगर इसको कहें तो ये कहती है कि देखो भाई, आज जो तुम endemism देख रहे हो वो पहले कभी बहुत ज़्यादा वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड मेंबर रहे होंगे और रहे थे, लेकिन आज चूँकि इनकी संख्या डिक्लाइन होती जा रही है और ये लास्ट सर्वाइवर के रूप में फ्लोरिश हो रहे हैं। अब ये एनिमल पे भी लागू है, प्लांट पे भी लागू है। तो ये पहली थ्योरी है जो ये मानती है कि endemism नया नहीं है, पुराना है, बुढ़ा है, राइट। लेकिन endemism में एक ग्रुप हमने पढ़ा था neo endemism. हमने बोला था कि ये रिसेंटली इवॉल्व हुए हैं और neo endemism की एक्सप्लेनेशन ये थ्योरी नहीं कर रही थी, इसीलिए दूसरी थ्योरी आई जो ये बिलीव करती है और ये बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्टरी है। जो फर्स्ट थ्योरी थी वो तो ओल्ड मान रही है endemism को, जबकि सेकंड थ्योरी बिलीव कर रही है कि नहीं ये रिसेंट हैं एंड यूथफुल फॉर्म है, यंग हैं, in course of gradual extinction. इसी थ्योरी को हम एज एंड एरिया हाइपोथेसिस भी कहते हैं। अब एज एंड एरिया हाइपोथेसिस क्यों कहते हैं, आगे उसको हम एक्सप्लेन करेंगे। तो कहने का मतलब है कि जो सेकंड थ्योरी है वो ये कहती है कि जो endemism है, जो endemic species पाई जा रही हैं, वो बहुत ज़्यादा ओल्ड नहीं है, वो रिसेंट हैं, कुछ ही टाइम पहले डेवलप हुए हैं और ये यूथफुल फॉर्म्स हैं, right. In course of gradual extinction, यहाँ पे ये एक्सटिंक्शन जो है थोड़ा सा रॉन्ग हो गया है, यहाँ पे आप ग्रेजुअल एवोल्यूशन आप थोड़ा सा इसको समझिए।
इस थ्योरी के जो सपोर्टर्स हैं वो एग्जाम्पल देते हैं, जैसे प्राइमूला है, इम्पेशियंस है, रोडोडेंड्रॉन है और भी बहुत सारे हैं। ये कुछ एग्जाम्पल हैं जो इस थ्योरी के सपोर्ट में दिए जाते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ओल्ड स्पीसीज नहीं है, ये कुछ ही टाइम पहले डेवलप हुई हैं एवोल्यूशन में। यहाँ पे ये theory age and area hypothesis क्यों कहते हैं? देखिए, एरिया हाइपोथेसिस इसलिए, एज एंड एरिया हाइपोथेसिस इसलिए कहते हैं कि अगर किसी पर्टिकुलर एरिया में अगर एरिया जो है वो बढ़ता है, राइट, तो यहाँ पे endemic species बढ़ने की संभावना भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और endemic species अगर बढ़ेंगी, endemic species बढ़ रही हैं, तो हम ये मानते हैं कि उसकी एज जो है उतनी ही ज़्यादा रही है। कहने का मतलब है कि आपने जैसे मान लो दो एरिया है, राइट, इसको ऐसे भी समझो, ये एरिया वन है और ये एरिया टू है, ठीक है। इस एरिया जो है, इस एरिया वन में मान लो endemic species जो पाई जा रही हैं वो दस पाई जा रही हैं, और यहाँ पे जो endemic species हैं वो मान लो साठ पाई जा रही हैं। तो यहाँ से हम ये लगा सकते हैं कि भाई ये जो endemic species दस वाला इलाका है, इसकी जो एज है वो कम है, इसका मतलब ये नया है, इसकी एज ज़्यादा नहीं है, क्योंकि ये अभी डेवलप हुआ है, क्योंकि endemic species जो है वो यंग मानी जा रही हैं, जो रिसेंट इवॉल्व हुई हैं, इसका मतलब इस एरिया को ज़्यादा टाइम इवोल्यूशन में भी नहीं हुआ है। लेकिन यहाँ जो है endemic species ज़्यादा हैं, तो इसका मतलब ये एरिया एवोल्यूशन स्केल पे ज़्यादा टाइम क्रॉस कर चुका है, क्योंकि यहाँ पे endemic species क्या पाई जा रही हैं, ज़्यादा पाई जा रही हैं, इसका मतलब ये एवोल्यूशन में ज़्यादा टाइम स्पेंड कर चुके हैं। <coughs> तो इस तरीके की एज एंड एरिया हाइपोथेसिस को एक्सप्लेन किया जाता है। यहाँ पे एरिया को हम न्यूमेरिकल एरिया के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देख रहे हैं, एरिया की एज हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये थ्योरी बात करती है। एक थ्योरी और है, area and biodiversity theory, Alexander von Humboldt equation जहाँ पे हम पढ़ते हैं, वो अलग है। वो कम्युनिटी में एरिया बढ़ने पे बायोडाइवर्सिटी कैसे बढ़ती है वो उसको एक्सप्लेन करती है। तो न्यूमेरिकल एक्सप्लेनेशन तो आपको अलेक्जेंडर वोन हम्बोल्ट इक्वेशंस में मिलेगा, लेकिन पर्टिकुलर endemic species को लेके जो एज एंड एरिया हाइपोथेसिस है वो इस तरीके से एक्सप्लेन करता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये दोनों थ्योरियाँ समझ में आई होंगी। और जब हम endemism की बात ही कर रहे हैं तो कुछ endemic species को थोड़ा सा देख भी लिया जाए यहाँ पे। जैसे लाइनेक्स पार्डिनस एक पहाड़ी एक बिल्ली है, राइट, ये endemic है, पेनिनसुला में पाई जाती है और ये थ्रेटेंड स्पीसीज में आती है। पोलर बियर, ये भी मैंने बताया था, स्यूडो endemic में आता है क्योंकि ये नॉर्मल जो बियर हैं उनसे म्यूटेशन के कारण डेवलप हुआ है, स्किन कलर में म्यूटेशन। लेमूर, राइट, मेडागास्कर में पाए जाते हैं। पांडा हम सबने देखा होगा, फोटो देखें पांडा के, वो भी जो है endemic में आता है। Red sequoia, right, China valley में आज ये पाया जा रहा है, उसके अलावा आपको ये कहीं देखने को नहीं मिलेगा red sequoia plant. Dragon tree, right, ये जो डायग्राम में दिखाया गया है। पामा बेरिगोना, ये जो है क्यूबा और उस एरिया में पाया जाता है, इस तरीके से ये पाम टाइप का एक वो होता है। और फिर जेलिस्का पाइन, ये भी जो है पाइन फैमिली का ही मेंबर है और ये मैक्सिको रीजन्स में, इसका फोटो मैंने यहाँ पे नहीं यूज किया है, ये मैक्सिको रीजन्स में देखे जाते हैं। तो endemism जो है उसको हमने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस किया, उसकी थ्योरीज को डिस्कस किया, टाइप्स को देखा, endemism जो है क्यों डेवलप हुई उनको एक्सप्लेन किया, थ्योरी क्या कहती हैं और endemism के कुछ एग्जाम्पल्स हमने देखे। तो उम्मीद करता हूँ कि endemism जो है आपको यहाँ से अच्छे से समझ में आया होगा। अगले वीडियो में हम एक नए ecology के पॉइंट ऑफ व्यू से हम कोई अलग टॉपिक लेके आएंगे। तब तक के लिए अपना।